तो आज का हमारा टॉपिक है हैलो एल्केन। तो इसको हमें पढ़ना है बहुत ही अच्छे से। देखो, सबसे पहले तो हैलो एल्केन को हम एल्किल हैलाइड भी बोलते हैं। अब सवाल ये उठता है कि हम इन्हें बनाते कैसे हैं, मतलब ये कैसे तैयार होते हैं। तो बेसिकली अगर मैं बिल्कुल सिंपल टर्म में आपको समझाऊं हैलो एल्केन को, तो हेलो का मतलब होता है हैलोजन यौगिक, यानी एक्स, एक्स होता है इसका मतलब। एक्स का मतलब आप जानते ही होंगे, जैसे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टाटीन, ये हैलोजन परमाणु हैं क्योंकि ये समुद्र में पाए जाते हैं। तो हेलो शब्द समुद्र से ही अर्थ रखता है, मतलब दोनों का मीनिंग सेम ही है, पर्यायवाची शब्द है। तो आपको याद रखना है fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, ये सारे के सारे हैलोजन परमाणु हैं। अब सवाल ये उठता है कि हैलो एल्केन क्या कहलाते हैं, ये कैसे बनाए जा सकते हैं। देखो, मैं आपको हैलो एल्केन का सामान्य परिचय बता रहा हूँ, मतलब हैलो एल्केन क्या होते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि हैलो एल्केन कैसे बनते हैं। तो जैसे ये कहा जाता है कि अगर आपके पास कोई एल्केन है, अब आपके दिमाग में सवाल उठेगा कि ये एल्केन क्या होता है। एल्केन का मतलब जैसे आपने पढ़ा होगा मैथेन, एथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, तो ये एल्केन कहलाते हैं, ठीक है। जैसे सी एच फोर ये क्या है, methane, C two H six ये क्या है, एथेन, तो ये एल्केन कहलाते हैं। सारी की सारी श्रेणी आपने क्लास टेंथ में शायद पढ़ी हो, नहीं भी पढ़ी तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये हो गया अपना एल्केन। अब एल्केन में ये कहा जाता है कि एल्केन के अंदर अगर आप इसका एक हाइड्रोजन निकाल दोगे, क्या कर दोगे, एक हाइड्रोजन निकाल दोगे और उसमें आप हेलोजन का परमाणु ऐड कर दोगे, हेलोजन का परमाणु, चाहे आप फ्लोरीन ऐड कर दो, चाहे क्लोरीन ऐड कर दो, चाहे ब्रोमीन ऐड कर दो, तो हैलो एल्केन बन जाता है। फिर से समझो, आपको यदि कोई एल्केन दिया गया है और एल्केन में से हाइड्रोजन परमाणुओं को निकाल दो, अब जरूरी नहीं है कि एक ही हाइड्रोजन निकालो, दो भी निकाल सकते हो तो दो हेलोजन जोड़ने पड़ेंगे, तीन निकाल सकते हो तो तीन हेलोजन जोड़ने पड़ेंगे। तो कहने का मतलब है कि एल्केन में से हाइड्रोजन परमाणुओं का निकालकर, हाइड्रोजन परमाणुओं को निकालकर उनकी जगह पर हेलोजन को प्रतिस्थापित करने से हैलो एल्केन बनते हैं। क्या बनते हैं? हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि हैलो एल्केन बन सकते हैं। अभी आपको आधा आधा समझ में आया होगा, लेकिन मैं पूरा पूरा आपको समझाना चाहूँगा। तो एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे एक एल्केन ले लेते हैं। अब एल्केन क्या होता है, सी एच फोर, ये मेथेन का सूत्र है और ये इन्हें हम सामान्य भाषा में मीथेन भी कहते हैं, छोटी क्लासों में इसे मीथेन कहते हैं। तो ये मैंने सी एच फोर ले लिया, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं सी एच फोर, या स्ट्रक्चर बना के सी और चारों तरफ एच बना सकते हैं। तो ये हो गया अपना एल्केन। अब इस एल्केन में हम क्या करेंगे, पहले एक हाइड्रोजन निकाल लेते हैं और एक हेलोजन यानी क्लोरीन जोड़ देते हैं।
कोई भी हेलोजन जोड़ सकते हैं, फ्लोरीन जोड़ सकते हैं, क्लोरीन जोड़ सकते हैं, ब्रोमीन जोड़ सकते हैं। तो मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे एक क्लोरीन जोड़ दिया। तो देखो क्या बनेगा, हाइड्रोजन को निकालोगे तो कार्बन तो रहेगा, एक हाइड्रोजन निकलेगा तो तीन हाइड्रोजन तो बचेंगे, तो इनको हम ज्यों का त्यों बना देंगे। इधर देखो, इधर देखो, ये बना दिया। इसके बाद ये हाइड्रोजन निकल गया तो यहाँ पे एक क्लोरीन जुड़ गया और ये बन गया हैलो एल्केन। क्या बन गया? हैलो एल्केन। इसे क्या बोलोगे? हैलो एल्केन। अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, C H three C H three C L, C H three C L, ये क्या बन गया? हैलो एल्केन। अब यहाँ पे हमने क्या किया है, मेथेन में से एक हाइड्रोजन निकाला है और एक क्लोरीन ऐड कर दिया है, तो ये बन गया हैलो एल्केन। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर क्या एक ही हाइड्रोजन निकाल सकते हो? तो आंसर है नहीं, दो निकाल दो। जैसे ये आपके पास क्या था, ये आपके पास मीथेन था, यहाँ पे कितने हाइड्रोजन हैं? चार हाइड्रोजन हैं। अब यहाँ पे मैंने दो हाइड्रोजन को निकाल दिया और दो एक्स जोड़ दिया, यानी दो क्लोरीन जोड़ दिया, ऐसे समझ लो। तो क्या होगा, सी यहाँ पे एच लिख लेते हैं, यहाँ पे एच लिख लेते हैं, एक क्लोरीन यहाँ जुड़ेगा, एक क्लोरीन यहाँ, दो एच निकल गए और दोनों की जगह पर एक क्लोरीन यहाँ जुड़ गया और एक क्लोरीन यहाँ जुड़ गया, तो ये बन गया C H two C L two. इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, सी और दो एच हैं तो सी एच टू और दो क्लोरीन हैं तो सी एल टू, तो ये हो गया C H two C L two. अब ये भी क्या है, एक हैलो एल्केन है। क्या है ये? हैलो एल्केन है। फर्क सिर्फ इतना है कि इसमें एक क्लोरीन है और इसमें दो क्लोरीन है। इसका मतलब है कि इसमें हैलोजन परमाणु केवल एक ही है और इसमें हैलोजन परमाणु दो है। तो इसके हिसाब से इसे वर्गीकृत भी किया गया है। देखो, जिसमें एक हैलोजन परमाणु हो उसे बोलते हैं मोनो हैलो एल्केन। क्या बोलते हैं? मोनो हैलो एल्केन। याद रखोगे कि नहीं? जिसमें एक हैलोजन परमाणु ऐड हो उसे बोलते हैं मोनो हैलो एल्केन। अब जिसमें दो हैलोजन के परमाणु ऐड हो, दो हैलोजन है तो उसे बोलते हैं डाई हैलो एल्केन। क्या बोलते हैं? डाई हैलो एल्केन। तो ऐसे तो फिर बनते जाएंगे। अगर मान लो कि तीन हैलोजन एटम है, एक हाइड्रोजन और हटा दिया तो कार्बन के पास चार हाइड्रोजन थे, केवल एक हाइड्रोजन बचा क्योंकि तीन हमने क्लोरीन जोड़ दिए, तो एक तो ये हैलो एल्केन बन गया, इसमें भी हैलोजन परमाणु है कार्बन के साथ में, तो ये भी एक हैलो एल्केन है, लेकिन ये कौन सा है? ट्राई हैलो एल्केन। क्यों ट्राई हैलो एल्केन है? क्योंकि इसमें तीन हैलोजन है, क्योंकि इसमें तीन हैलोजन परमाणु है, इसलिए हम इसे ट्राई हैलो एल्केन कहेंगे। तो इस हिसाब से तो एक हाइड्रोजन जो बचा है वो भी गायब कर दो और क्लोरीन चार जोड़ दो चारों जगह, मतलब कार्बन के चारों तरफ क्लोरीन जोड़ दो, जैसे पहले हाइड्रोजन जुड़ा रहता था, ये देख लो। तो कार्बन के चारों तरफ हमने क्लोरीन जोड़ दिए तो इसे बोलेंगे टेट्रा हैलो एल्केन। अब ये भी कई प्रकार के होते हैं, तो आइए इनका वर्गीकरण बहुत ही अच्छे से समझते हैं। जैसे हम बात करते हैं सबसे पहले मोनोहेलो एल्केन की, तो मोनोहेलो एल्केन में कितने हेलो कितने हेलोजन परमाणु होंगे? तो आंसर है एक ही हेलोजन परमाणु होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे मान लो मैंने एक कार्बन की चेन ली आर और बॉन्ड सी एच टू कर दिया यहाँ पे, और सी एच टू करने के बाद मैंने यहाँ पे एक हेलोजन का एटम जोड़ दिया। अब आपके दिमाग में यहाँ पे एक क्वेश्चन आया होगा कि सर ये आर क्या है? तो देखो आर का मतलब कार्बन की चेन होगी, मतलब कितनी भी लंबी कार्बन की चेन हो सकती है, जैसे C H three, C H two, C H two. अब ये इसको ना बना के सीधा आर बना दिया। उसके बाद फिर एक कार्बन हमने दिखाया है जानबूझ के, ताकि आपको पता चले कि इस कार्बन से हेलोजन जुड़ा हुआ है। तो ये है मोनो हैलो एल्केन। इस क्यों क्यों मोनो हैलो एल्केन है? क्योंकि इसमें एक ही हेलोजन परमाणु जुड़ा हुआ है, इसलिए आप इसे बोल सकते हो मोनो हैलो एल्केन। लेकिन ये वन डिग्री है। कितने डिग्री है? One degree. अब आपका दिमाग घूमना स्टार्ट हो गया कि ये वन डिग्री क्यों है, वन डिग्री क्यों बोला है इसको। देखो हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है, थोड़ा सा ध्यान से समझना, हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो कार्बन सीधे एक ही कार्बन से कनेक्टेड है। आर का मतलब होगा कार्बन। जैसे मान लो यहाँ पे ये चेन जुड़ी होती तो ये वाले कार्बन से जुड़ा होता कि नहीं जुड़ा होता, ये वाला कार्बन इस वाले कार्बन से, तो सीधे एक ही कार्बन से। अभी भी नहीं आया समझ में, थोड़ा ध्यान से दो। मैं दूसरा टू डिग्री बनाता हूं, अब आपको समझ में आ जाएगा। जैसे यहां पे एक आर बना दिया और यहां पे एक आर बना दिया, दो बॉन्ड तो ये लग गए। कार्बन के होने कितने चाहिए? चार। तो कार्बन बनाया। अब कार्बन बनाने के बाद हम H2 नहीं लिख सकते, हमें एक H लिखना होगा, क्योंकि फिर हमें एक बॉन्ड भी तो लगाना है और वहां पे एक हेलोजन जोड़ना है, क्योंकि ये मोनो हैलो एल्केन है तो एक हेलोजन तो जोड़ना ही है। लेकिन ये है टू डिग्री। कितना है ये? टू डिग्री। अब ये टू डिग्री क्यों है? क्योंकि हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है, ध्यान से समझो, हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो कार्बन सीधे दो कार्बन से कनेक्टेड है, दो, है ना। अब सीधे क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ऐसा नहीं है कि जैसे हेलोजन जुड़ा और यहाँ पे सी एच टू, फिर सी एच टू, फिर सी एच थ्री है तो तुम बोल दो कि हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो दो कार्बन से कनेक्टेड है। नहीं, डायरेक्ट कि, कितने कार्बन से कनेक्टेड, डायरेक्ट का मतलब सीधे एक ही कार्बन से है, उसके बाद कुछ भी हो उससे लेना देना नहीं होगा। तो हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो कार्बन कितने कार्बन से कनेक्टेड है, जैसे एक कार्बन से कनेक्टेड है तो इसे वन डिग्री कहेंगे, जैसे दो कार्बन से कनेक्टेड होगा तो इसे टू डिग्री कहेंगे। जैसे हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो कार्बन यदि तीन कार्बन से कनेक्टेड हो, इधर भी हो, इधर भी हो, इधर भी हो, तो इसे बोलते इसे बोलते हैं सीधे जुड़ना। इधर जा रहे तो कार्बन मिल रहा, इधर जा रहे तो कार्बन मिल रहा, इधर जा रहे तो कार्बन मिल रहा, इसे बोलते हैं थ्री डिग्री। तो यहां पे देखो हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो जाके एक कार्बन की चेन से जुड़ा हुआ है, लेकिन उसमें भी तो कहीं ना कहीं पहले कार्बन मिलेगा, एक एक कार्बन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो इसे बोलोगे वन डिग्री। इधर देख लो, यहाँ पे हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो कार्बन इधर जा रहा है तो एक कार्बन यहाँ मिल रहा है, इधर जा रहा है तो एक कार्बन इधर मिल रहा है, तो इसे बोलेंगे टू डिग्री। है तो ये मोनो हैलो एल्केन क्योंकि इसमें एक ही हेलोजन है, लेकिन हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो कार्बन सीधे ही एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, सीधे ही दो से जुड़ा हुआ है, तो टू डिग्री हो गया। अब थ्री डिग्री बना लोगे आप, कैसे बनाओगे, देखो इधर एक कार्बन बना लिया, इधर पे एक आर बना दिया, इधर पे एक आर बना दिया और इधर पे एक आर बना दिया, और चौथे बॉन्ड में हेलोजन जोड़ना है, क्योंकि कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है चार, कार्बन की संयोजकता कितनी होती है चार, तो चार बॉन्ड रहेंगे, पांचवा नहीं हो सकता। तो यहां देखो हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो कार्बन कितने अन्य कार्बन से कनेक्ट है, तीन कार्बन से, इसलिए हम इसे बोलेंगे three degree mono halo alkane, three degree mono halo alkane. ये सारे के सारे हैलो एल्केन हैं। अब सवाल आता है कौन से हैलो एल्केन हैं, तो आंसर आएगा एक ही हेलोजन है तो मोनो हैलो एल्केन है। अब सवाल आएगा कौन से मोनो हैलो एल्केन है, तो आप कहोगे ये वाला वन डिग्री है क्योंकि इसमें एक ही आर है, ये वाला टू डिग्री है क्योंकि इसमें दो आर है, ये वाला थ्री डिग्री है क्योंकि इसमें थ्री are है। बताओ समझ में आ रहा है कि नहीं, कमेंट करके जरूर बताना कि सर समझ में आ रहा है। अब हम बात कर लेते हैं डाई हैलो एल्केन की, तो हेडिंग लगाएंगे डाई हैलो एल्केन। अब डाई हैलो एल्केन में बहुत ही सिंपल है। पहले देखो मैं आर बना लेता हूं और मैं जानबूझ के दो कार्बन आगे छोड़ता हूं। बॉन्ड सी, यहां पे मैं लिख सकता हूं सी एच टू और यहां पे लिखूंगा केवल सी एच। क्यों? क्योंकि मुझे कार्बन की वैलेंसी चार रखनी है और यहां पे मुझे दो हेलोजन जोड़ने पड़ रहे हैं, तो दो बॉन्ड तो ये खर्च हो गए, एक बॉन्ड ये है और चौथा ये है, हो गए ना चार। एक बॉन्ड तो हाइड्रोजन बनाएगा, दो ये है तो हो गए तीन और एक इस तरफ बनेगा तो चार। यहाँ पे एक्स जोड़ दिया, यहाँ पे एक्स जोड़ दिया, दो हेलोजन है इसलिए डाई हैलो एल्केन। दो हेलोजन है तो क्या बोलोगे, डाई हैलो एल्केन। दो हेलोजन है, दो हेलोजन परमाणु है तो क्या बोलोगे, डाई हैलो एल्केन। और अगर एक हेलोजन परमाणु है तो मोनो हैलो एल्केन। लेकिन मोनो हैलो एल्केन तीन टाइप के हो गए हैं। इसी तरीके से डाई हैलो एल्केन दो टाइप के होंगे। देखो कैसे, अगर दोनों हैलो एल्केन एक ही कार्बन से जुड़े हों, यदि दोनों हेलोजन परमाणु, यदि दोनों हेलोजन परमाणु एक ही कार्बन से जुड़े हों तो इसे डाई हैलो एल्केन कहेंगे। लेकिन अगर ऐसा हो जैसे आर बॉन्ड सी एच करना पड़ेगा क्योंकि यहां एक बॉन्ड कम करना पड़ेगा क्योंकि हेलोजन जोड़ रहे हैं, और एक इधर सी एच एक इधर एक्स जुड़ा हो। अब दोनों की वैलेंसी देख लो, दोनों कार्बन की एक दो तीन चार हो गए ना, एक दो तीन चार, इधर देख लो एक दो तीन, इधर सी एच टू कर देंगे तो हो जाएंगे चार, दो और दो चार। अब देखो दोनों हैलोजन परमाणु, दोनों हैलोजन परमाणु यदि एक ही कार्बन से जुड़े हों तो उसे बोलते हैं जेमिनल। क्या बोलते हैं? जेमिनल। है तो ये डाई हैलो एल्केन, लेकिन कौन सा है? जेमिनल, क्योंकि दोनों हैलोजन परमाणु एक ही कार्बन से जुड़े हैं। लेकिन अगर दोनों हैलोजन परमाणु, दोनों हैलोजन परमाणु जस्ट अगल बगल वाले कार्बन से जुड़े हैं तो इसे बोलते हैं विसिनल। क्या बोलते हैं? विसिनल। आया समझ में कि नहीं बताओ? अगर दोनों हैलोजन परमाणु एक ही कार्बन से जुड़े हों तो उसे क्या बोलते हैं? जेमिनल। और अगर दोनों हैलोजन परमाणु जस्ट अगल बगल वाले कार्बन से जुड़े हों, देखो ये वाले कार्बन से ये जुड़ा है और ये वाले कार्बन से ये नीचे जुड़ा है, इसे बोलते हैं विसिनल डाई हैलो एल्केन। तो ये वाला जेमिनल डाई हैलो एल्केन है और ये वाला विसिनल। और ये सारी बातें नोट्स में लिखी हुई हैं, तो आप पढ़ोगे और आपको खटाखट से समझ में आएगा कि हाँ यार ये चीज तो मैंने समझी है और यही लिखी है। अब जैसे आपसे कोई पूछे कि डाई हैलो एल्केन की परिभाषा क्या होगी, तो आप बता दोगे कि ऐसा हैलो एल्केन जिसमें दो हैलोजन के परमाणु हैं। अब जैसे आपसे कोई पूछे मोनो हैलो एल्केन की परिभाषा बताओ, तो आप बताओगे ऐसा हैलो एल्केन जिसमें केवल एक ही हैलोजन परमाणु हो, एक ही हैलोजन परमाणु हो, उसे मोनो हैलो एल्केन कहेंगे। इसे हम क्या बोलेंगे? Di halo alkane. अब बात करेंगे हम ट्राई हैलो एल्केन की, तो हेडिंग लगाएँगे ट्राई हैलो एल्केन। अब ये क्या होते हैं? बहुत सिंपल है। इसमें क्या होगा कि कार्बन के साथ में तीन हैलोजन जुड़े होंगे, तो तीन हैलोजन जुड़े होंगे इस तरीके से, हैलोजन एटम जुड़े होंगे, तो एक कार्बन के चार बॉन्ड होंगे तो एक हाइड्रोजन बना लेगा। तो C H I X three भी हम लिख सकते हैं ट्राई हैलो एल्केन को। अब ट्राई हैलो एल्केन में फेमस एग्जाम्पल कौन कौन से हैं उनको समझ लो। देखो सबसे पहले तो अगर आपसे कोई कहे कि इसकी परिभाषा क्या होगी ट्राई हैलो एल्केन की, तो आप कह देना ऐसा हैलो एल्केन जिसमें हैलोजन परमाणु तीन हो या तीन हैलोजन परमाणु होते हैं, ट्राई हैलो एल्केन कहलाता है। अब बात करेंगे कि इसकी फेमस एग्जाम्पल कौन कौन से हैं। देखो एक्स की जगह पर एक्स का मतलब फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन, तो इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो रहेगा C H C L three, इसे बोलते हैं क्लोरोफॉर्म। और ये जो है इसका, इसको हम हेलोफॉर्म भी कहते हैं। सामान्य सूत्र है हेलोफॉर्म। हेलोफॉर्म क्यों? क्योंकि इसको बोलते हैं क्लोरोफॉर्म। और क्लोरोफॉर्म आपने नाम सुना होगा, निश्चेतक यानी बेहोशी की दवा है। इसको सुंघाते हैं तो व्यक्ति, उम, थोड़े से टाइम बाद बेहोश हो जाता है। इसके बाद हम कह सकते हैं सी एच आई थ्री, ये आयोडोफॉर्म का सूत्र है। कभी कभार एग्जाम में ये फॉर्मूले आ जाते हैं, आयोडोफॉर्म का सूत्र खाली स्थान है, आयोडोफॉर्म का सूत्र लिखिए, तो ये C H I three iodoform है। इसके साथ साथ ब्रोमोफॉर्म, ब्रोमोफॉर्म भी काफ़ी ज़्यादा यूज होता है, इसे बोलते हैं ब्रोमोफॉर्म। तो इनको मिला के इसे बोल रहे हैं क्लोरोफॉर्म, आयोडोफॉर्म, ब्रोमोफॉर्म, तो हेलोफॉर्म, इसका सूत्र हो गया हेलोफॉर्म। तो सी एच एक्स थ्री पे सारे बनाए गए हैं, सी एच एक्स थ्री यानी C L three, I three, B R three. तो क्लोरोफॉर्म, आयोडोफॉर्म, ब्रोमोफॉर्म, ऐसे हम फॉर्मूले बना सकते हैं और बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि टेट्रा हैलो एल्केन की, तो वो भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम हेडिंग लगाएंगे टेट्रा हैलो एल्केन। तो टेट्रा हैलो एल्केन में हैलोजन परमाणु चार होंगे, तो कार्बन की वैलेंसी चार होती है, तो चारों हैलोजन परमाणु होंगे, तो हम इसे सामान्य सूत्र सी एच एक्स फोर से भी सी एक्स फोर से भी प्रदर्शित कर सकते हैं। अब इसमें काफ़ी फेमस एग्जाम्पल है कार्बन टेट्राक्लोराइड, यानी चार क्लोरीन कार्बन के चारों तरफ ऐसे जुड़े रहते हैं। देखो इधर जुड़ेगा, इधर जुड़ेगा, इधर भी जुड़ेगा और इधर जुड़ेगा। ये कार्बन टेट्राक्लोराइड है और इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। तो ये एग्जाम्पल हो सकते हैं। इसका काफ़ी फेमस एग्जाम्पल तो यही है कार्बन टेट्राक्लोराइड। और भी आप बना सकते हो, जैसे सी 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 आई फोर ऐसे बना सकते हो, सी बी आर फोर, लेकिन ये उतने एग्जिट नहीं करते, ये ज़्यादा देखा गया है, ये स्थायी है। तो इस चीज़ को अब क्यों है स्थायी, ये सारी चीज़ें तो आपको अंदर में सब चीज़ें समझने के बाद ही आपका नॉलेज बढ़ेगा। तो अभी तो आप वर्गीकरण देख सकते हो। तो चलिए अब हम देखते हैं कि आपको इसे कैसे वर्गीकृत करना है और कैसे समझना है। तो अब हम आ चुके हैं नोट्स के अंदर। तो देखिए सबसे पहले हम हैलो एल्केन के बारे में हमने पढ़ा, तो हमने देखा कि एल्केन में से हाइड्रोजन निकालेंगे और हैलोजन जोड़ेंगे। तो आपको यही लिखना है कि एल्केन में से हाइड्रोजन परमाणुओं को निकालकर हैलोजन परमाणुओं को प्रतिस्थापित करने से बनने वाले जो यौगिक होंगे उन्हें हैलो एल्केन कहते हैं। तो याद हो जाएगा बड़ी ही आसानी से, आप पढ़ लेना, वही जो समझा है वही है। यहाँ पे आप ये डेफिनेशन एक ये एग्जाम्पल बता देना, मैंने मैथेन से समझाया है एक्स्ट्रा में आपको, बहुत सी चीज़ें आपको एक्स्ट्रा में समझाऊंगा, नोट्स से काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल रहेगा हम लोगों का समझने का। यहाँ पे देखो वर्गीकरण दिखाया गया है, वर्गीकरण में मोनो हैलो एल्केन आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लेते जाना, मोनो हैलो एल्केन लिख लो वर्गीकरण में सबसे पहले, और इस प्रकार की लैंग्वेज डाल देना। यहाँ पे यही भाषा हमने समझी हुई है, आपको भाषा याद करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि आपको जो समझा है आप वही लिख सकते हो। यहाँ पे देखो मैंने आपको मोनो हैलो एल्केन तीन टाइप के बताए हैं, तो यहाँ पे भी तीन टाइप के मोनो हैलो एल्केन आपको लिख लेना है, तीनों बढ़िया से अच्छी राइटिंग में लिख लेना है। इसके बाद डाई हैलो एल्केन आप लिख सकते हो। इस प्रकार के हैलो एल्केन में केवल दो हैलोजन परमाणु होते हैं। यहाँ पे आप देखिए जेमिनल वाला समझाया है, विशिनल वाला, तो ये भी आप यहाँ पे नोट कर सकते हो। नोट्स में आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप ट्राई हैलो एल्केन भी देख लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ट्राई हैलो एल्केन और ये टेट्रा हैलो एल्केन, तो इनके एग्जाम्पल मैंने आपको समझाए हुए हैं। तो ये वाला अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे एलाइलिक और विनाइलिक हैलाइड्स किसे कहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय, thank you, अपना ध्यान रखना, पढ़ाई करते रहना।